जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती 2023 के अंतर्गत कौन सा पोस्ट सबसे अच्छा है। देखिए दोस्तों, एसएससी कांस्टेबल जीडी की अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो इसके पोस्ट के बारे में जानना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है कि इसके अंतर्गत जो है आठ जो है आपका टोटल पोस्ट यानी कि आठ फोर्स के अंतर्गत भर्ती जो है रिलीज किया जाता है, जिसमें दोस्तों आपका BSF, CRPF, CISF, SSF, ITBP, SSB, NIA और असम राइफल्स रहता है। तो देखिए दोस्तों, जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे एसएससी कांस्टेबल जीडी का, तो फॉर्म अप्लाई करते समय पोस्ट प्रीफरेंस आपसे पूछा जाता है। पोस्ट प्रीफरेंस के अंतर्गत आपसे बोला जाएगा कि कौन सा पोस्ट जो है आप सबसे पहले रखना चाहते हैं, यानी कि फर्स्ट चॉइस, उसके बाद सेकेंड चॉइस में कौन सा पोस्ट रखना चाहते हैं। तो दोस्तों जब आपको पता होगा कि कौन सा पोस्ट सबसे बेस्ट है, तभी जाकर आप सभी जो है फर्स्ट चॉइस आप सभी अपना चूज कर पाएंगे। तो देखिए दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे कि कौन सा पोस्ट जो है सबसे अच्छा है एसएससी कांस्टेबल जीडी के अंतर्गत। हालांकि जितने भी पोस्ट होते हैं सभी पोस्ट अपने अपने जगह पर जो है सही होते हैं, लेकिन दोस्तों आप सभी को पता है हर स्टूडेंट जो है अलग अलग एक चॉइस के अकॉर्डिंग जो है अपना पोस्ट सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसकी पोस्ट जो है सबसे बेस्ट आप तभी जान पाएंगे जब आपको इसके जॉब प्रोफाइल के बारे में पता हो, यानी कि कौन से पोस्ट का क्या काम होता है। तो दोस्तों जितने भी पोस्ट है सभी पोस्ट के जॉब प्रोफाइल के बारे में बात करेंगे, यानी कि आपको जो है इसके अंतर्गत काम क्या करना पड़ेगा, और जब काम के बारे में आपको पता चल जाएगा तो आप सभी डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा पोस्ट जो है आपके अकॉर्डिंग आपके लिए सूटेबल है। इसके अलावा दोस्तों सैलरी सैलरी भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अलावा दोस्तों आपका कैरियर ग्रोथ, आप सभी को पता है कि अभी आप सभी एसएससी के अंतर्गत कांस्टेबल जीडी पोस्ट पर जो है सेलेक्ट होंगे, लेकिन हर कैंडिडेट जो है चाहेंगे कि आने वाले समय में जो है उससे हायर लेवल पोस्ट पर जाए। तो करियर ग्रोथ जो है कौन से पोस्ट के अंतर्गत सबसे ज़्यादा है वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा ड्यूटी आवर्स, यानी कि सबसे ज़्यादा काम जो है, यानी कि कौन से पोस्ट के अंतर्गत कितने घंटे आपको काम करने पड़ेंगे, तो ये सभी डिटेल्स आज की इस वीडियो में जानेंगे। अगर आप सभी ये डिटेल्स जान जाते हैं तो आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा पोस्ट जो है आप फर्स्ट चॉइस रखेंगे और कौन सा सेकेंड। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एसएससी कांस्टेबल जीडी भर्ती रिलेटेड सभी अपडेट इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात करते हैं सभी पोस्ट के जॉब प्रोफाइल के बारे में, यानी कि काम के बारे में। तो एसएससी कांस्टेबल जीडी के अंतर्गत ये सभी पोस्ट जो है आपको भर्ती में देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले जो है जॉब प्रोफाइल जो है CISF के बारे में। आप सभी को पता होगा सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स इसका फुल फॉर्म होता है, जिसका पूरा नाम की बात करें तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल होता है। और देखिए दोस्तों CISF की बात करें तो इसकी स्थापना 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को किया गया था। और सैलरी की बात करें इसकी तो लेवल थ्री की सैलरी आपको मिलता है। दोस्तों आप सभी को बता दें जितने भी पोस्ट है सभी पोस्ट में आपको लेवल थ्री का सैलरी यानी कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपया तक जो है आपको दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे आप सभी को बता दें ये ज़रूरी नहीं है कि इक्कीस हज़ार सात सौ ही आपको रुपया मिलेंगे, क्योंकि इसमें अलग से अलाउंसेज भी आपको दिए जाएंगे। जितने भी पोस्ट है सभी पोस्ट में अप्रोक्स पैंतीस हज़ार जो है आपका सैलरी स्टार्टिंग होता है, यानी कि तैंतीस से पैंतीस हज़ार जो है सैलरी आपका स्टार्टिंग होता है। और जो बेसिक आपका पे होता है वह होता है लेवल थ्री का, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से शुरू होता है। और इसमें अलग से अलाउंसेज जोड़ के जो है तैंतीस से पैंतीस हज़ार जो है स्टार्टिंग पीरियड में आपका सैलरी रहता है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि CISF के काम क्या होते हैं। देखिए दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट को CISF के बारे में ऑलरेडी पहले से भी पता होगा। तो यहाँ पे बात करें तो CISF जो पोस्ट है इसे सबसे सुरक्षित जॉब माना जाता है। देखिए दोस्तों अगर आप CISF में जाना चाहते हैं तो ये सबसे सुरक्षित जॉब माना जाता है। इसमें शहीद होने की जो संभावना है या किसी भी तरह के आतंकवाद जो हमले है वह लगभग जीरो परसेंट के बराबर होता है, यानी कि ये जॉब जो है सबसे ज़्यादा सुरक्षित माना जाता है। और सुरक्षित क्यों माना जाता है? क्योंकि दोस्तों इसके जो काम है यानी कि CISF के जो जवान होते हैं उनका जो काम है बड़े बड़े जो उद्योग धंधे हैं जैसे कि बोकार बोकारो स्टील प्लांट हो गया, इसके अलावा दोस्तों जितने भी सरकारी या प्राइवेट बड़े बड़े जो उद्योग धंधे हैं या फैक्ट्री है वहाँ पे जो है एज ए सिक्योरिटी गार्ड के रूप में ये तैनात रहते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप सभी एयरपोर्ट पर गए होंगे तो जितने भी एयरपोर्ट है भारत के अंतर्गत सभी एयरपोर्ट पर जितने भी चेकिंग की प्रक्रिया होती है या वहाँ पे जो गार्ड के रूप में तैनात रहते हैं वह CISF के जवान ही रहते हैं। इसके अलावा दोस्तों मेट्रो, जितने भी मेट्रो है चाहे दिल्ली मेट्रो हो या अन्य जगह के, सभी जगह पर आप सभी देखेंगे एज ए सिक्योरिटी गार्ड के रूप में जो है CISF के जवान तैनात रहते हैं। तो आप सभी को पता है कि एयरपोर्ट हो गया, मेट्रो हो गया या बड़े बड़े जो उद्योग धंधे हैं वहाँ पे किसी भी तरह के हमले जो है न के बराबर होता है। तो इसलिए इसको सबसे सुरक्षित जॉब माना जाता है और इनका काम बेसिकली रूप से जो है एज ए सिक्योरिटी गार्ड के रूप में तैनात रहना होता है। तो दोस्तों CISF जो है सबसे सेफ जॉब होता है। अगर आप सभी गर्ल्स कैंडिडेट है तो गर्ल्स के लिए ये सबसे बेस्ट जॉब है, क्योंकि इसमें जो है आपको काम जो है किसी एक जगह पर रहकर जो है करना पड़ेगा। और इसकी ड्यूटी आवर की बात करें तो दोस्तों आठ से दस घंटा जो है इसमें आपको काम करना पड़ेंगे, क्योंकि आठ से दस घंटा मिनिमम जो है इसमें काम आपको करना ही पड़ेगा। तो CISF के बारे में आपको पता चल गया। और काफ़ी सारे स्टूडेंट की जो फर्स्ट चॉइस है वह CISF ही रहता है। तो दोस्तों अगर आप सभी इस तरह के जॉब चाहते हैं तो आप इसे जो है फर्स्ट चॉइस के रूप में फील कर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों SSB की काम के बारे में बात करते हैं। सशस्त्र सीमा बल जिसका पूरा नाम होता है, जो कि 20 दिसंबर उन्नीस ईस्वी को इसकी स्थापना किया गया था और इसका भी सैलरी लेवल थ्री का होता है, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से शुरू होता है और इसमें भी अलग से अलाउंसेज मिलाकर तैंतीस से पैंतीस हज़ार जो है आपका स्टार्टिंग पीरियड स्टार्टिंग पीरियड में जो है सैलरी रहेगा और धीरे धीरे इसमें भी सैलरी आपका बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों SSB की काम के बात करें तो SSB भी एक सुरक्षित जॉब माना जाता है। SSB का काम क्या है कि भारत और नेपाल की जो सीमा है, इसके अलावा भूटान की जो सीमा है, भारत से जो सटा हुआ नेपाल और भूटान का सीमा है, वहाँ पे जो है SSB के जवान तैनात रहते हैं। आप सभी को पता है कि भारत और नेपाल का जो सीमा है वह बेसिकली बिहार और यूपी स्टेट से जो है लगता है। तो दोस्तों आप सभी को ये भी पता होगा कि नेपाल से भारत के जो है किसी भी तरह के विवाद नहीं होते हैं और ना ही किसी तरह के आतंकवाद हमले होते हैं। तो ये भी एक सुरक्षित जॉब है। अगर आप सभी चाहते हैं कि भारत और नेपाल या इसके अलावा भूटान की जो सीमा है वहाँ पे तैनात रहना, सुरक्षा जो है सीमा पर करना, तो इसके लिए SSB आपके लिए बेस्ट पोस्ट रहेगा। और ये भी एक सेफ जॉब होता है, इसमें किसी भी तरह के आतंकवाद जो हमले होते हैं वह काफ़ी कम होते हैं, लगभग न के बराबर। इसमें भी आपका जो है आपको शहीद होने की संभावना, जो जवान शहीद होते हैं इसमें लगभग न के बराबर ही होता है। तो इनका जो काम है भारत, नेपाल और भूटान के सीमा पर जो है बेसिकली तैनात रहना। इसके बाद दोस्तों ITBP की बात करें तो देखिए दोस्तों ITBP का जॉब जो है थोड़ा सा हार्ड होता है, क्योंकि ITBP के बारे में आप सभी को अगर पहले से नहीं पता है तो देखिए दोस्तों ITBP के सबसे पहले फुल फॉर्म जान लीजिए। Indo Tibetan border police force होता है, यानी कि भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल होता है, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में हुआ था और इसका भी सैलरी सेम होता है लेवल थ्री का। अगर दोस्तों काम की बात करें तो भारत और चीन की जो सीमा है, आप सभी को बता दें भारत और चीन का जो सीमा है वहाँ पे जो है ITBP के जवान तैनात रहते हैं। और ITBP के जो जवान होते हैं वह बड़े-बड़े जो पहाड़ होते हैं, इसके अलावा जो ग्लेशियर होते हैं, जैसे कि आप सभी सियाचिन ग्लेशियर का नाम सुने होंगे, जो कि सबसे बड़ा बर्फीला जो है रण क्षेत्र है सबसे ऊंचा पर, तो वहाँ पे भी ITBP के ही जवान होते हैं। तो दोस्तों भारत और चीन के जो सीमा है वहाँ पे ITBP के जवान को जो है तैनात किया जाता है। और ITBP का जॉब जो है थोड़ा सा हार्ड होता है अन्य के तुलना में, क्योंकि दोस्तों ये बड़े-बड़े जो है पहाड़ हो गया, इसके अलावा जो बर्फीले एरिया हो गया, वहाँ पे इनको जो है तैनात किया जाता है। तो अगर आप सभी इंटरेस्टेड है इस तरह के एरिया में काम करना चाहते हैं तो आप ITBP जो है फर्स्ट चॉइस चूज कर सकते हैं।
तो इनके काम के बारे में पता चल गया। इसके अलावा दोस्तों BSF, देखिए दोस्तों BSF आप सभी में से काफ़ी स्टूडेंट को पता होगा क्योंकि ये नाम काफ़ी ज़्यादा चर्चित है और इसका पूरा नाम होता है सीमा सुरक्षा बल। इसके नाम से ही आप सभी को पता चल गया कि सीमा की जो सुरक्षा करना है BSF का वर्क है। और BSF की बात करें तो 1 दिसंबर 1965 में इसकी स्थापना हुआ था। देखिए दोस्तों BSF की काम की बात करें तो BSF बेसिकली जो है भारत और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, आप सभी को बता दें भारत और पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, इसके अलावा बांग्लादेश, भारत का पाकिस्तान और बांग्लादेश से जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पे BSF के जो जवान है वो तैनात रहते हैं। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि आपका यहाँ पे गुजरात हो गया, गुजरात जो स्टेट है, इसके अलावा दोस्तों राजस्थान आपका हो गया, इसके अलावा दोस्तों आपका पंजाब हो गया, इसके अलावा आपका जम्मू कश्मीर हो गया। तो ये सभी जो स्टेट हैं ये बेसिकली जो है पंजाब के सीमा से सटा हुआ है। तो इन सभी स्टेट में जो सीमा आपका पंजाब से सटा हुआ है वहाँ पे BSF के जो जवान है वो तैनात रहते हैं। तो BSF की जो जॉब है इसमें जो है काफ़ी सारे जवान शहीद होते हैं, क्योंकि आपको पता होगा पाकिस्तान से भारत का रिश्ता कैसा है और इसके अलावा पाकिस्तान से ही ज़्यादातर आतंकवाद हमले होते हैं। तो BSF का जॉब जो है सुरक्षित उतना नहीं है जितना अन्य पोस्ट है, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड है इस जॉब में जाने के लिए तो आप इसे फर्स्ट चॉइस के रूप में रख सकते हैं। और इसमें जॉब होने के बाद आपको भारत पाकिस्तान या भारत बांग्लादेश की जो सीमा है या म्यांमार की जो सीमा है वहाँ पे आपको तैनात किया जाएगा। तो आप जो है अपने अकॉर्डिंग अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों CRPF जो है, CRPF की बात करें तो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स होता है। देखिए दोस्तों इसकी हिंदी की बात करें तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल होता है। और CRPF जो है 27 जुलाई उन्नीस सौ उनचालीस को इसकी स्थापना हुआ था। जिस समय ब्रिटिश शासन था उसी समय जो है इसकी स्थापना हो गया था। और देखिए दोस्तों CRPF की काम करें काम की बात करें तो बेसिकली इनका काम जो है आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था को कायम करना होता है, यानी कि जो भारत के अंतर्गत आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था है उसे कायम करना जो है CRPF का वर्क है। इस, इसके अलावा नक्सलवाद के जो है खिलाफ लड़ना, आप सभी को पता होगा छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, इसके अलावा अन्य भी काफ़ी सारे स्टेट है जहाँ पे नक्सलवाद आज भी काफ़ी ज़्यादा है। और छत्तीसगढ़ में जो है दो साल पहले आप सभी को पता होगा नक्सलवाद में जो है इक्कीस जो है CRPF के जवान शहीद हो गए थे। तो दोस्तों CRPF का बेसिकली काम जो है आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था को कायम रखना। स्टेट के जो पुलिस होते हैं, भारत के अंतर्गत जितने भी स्टेट है उस पुलिस के साथ मिलकर भी CRPF काम करता है। कहीं पर भी बड़े बड़े जो दंगे होते हैं जो कि स्टेट पुलिस उसे संभाल नहीं पाती है, तो उसके बाद दोस्तों वहाँ पे जो है CRPF के बटालियन को जो है बुलाया जाता है। तो बेसिकली ये आंतरिक जो है भारत के आंतरिक अंतर्गत जो है आंतरिक जो सुरक्षा व्यवस्था है उसे जो है काम करते हैं और शांति व्यवस्था बनाए रखने में सहायक करते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो नक्सलवाद है, तो नक्सलवाद से भी CRPF लड़ता है। छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, इन सभी स्टेट में नक्सलवाद जो है काफ़ी ज़्यादा है, खासकर छत्तीसगढ़ स्टेट में। तो वहाँ पे भी CRPF के जवान को जो है जंगल जो एरिया होते हैं वहाँ पे तैनात किया जाता है। तो CRPF की जो जॉब है ये भी थोड़ा सा हार्ड लेवल की आपका जॉब होता है। और इसके अलावा CRPF को जो है चुनाव रैली जब होता है, चुनाव जब आपका होता है तो उस समय भी तैनात किया जाता है। तो CRPF के लिए अगर आप इंटरेस्टेड है तो इसमें जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों असम राइफल्स की बात करें तो देखिए दोस्तों असम राइफल्स की जो जो यहाँ पे जॉब है ये जो है सबसे पुराना फोर्स है। भारत में सबसे पुराना फोर्स असम राइफल्स है, जो कि 1835 ईस्वी में ही इसकी स्थापना हुआ था। इसका अदर नाम था 1835 ईस्वी में। तो दोस्तों ये सबसे पुराना फोर्स है और इसे जो है नॉर्थ ईस्ट के प्रहरी माना जाता है। नॉर्थ ईस्ट का प्रहरी का मतलब ये है कि जो पूर्वोत्तर राज्य है, पूर्वोत्तर राज्य में आप सभी को पता होगा कि असम हो गया, मेघालय हो गया, नागालैंड हो गया, सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, मणिपुर हो गया, ये सभी जो स्टेट है जो कि पहाड़ी इलाका है जहाँ पे जंगल और पहाड़ ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। तो वहाँ पे जो है असम राइफल्स के जवान को तैनात किया जाता है। वहाँ पे किसी भी तरह के हमले होते हैं या नक्सलवाद वहाँ पर भी है तो उन सभी को रोकना जो है असम राइफल्स का काम होता है। तो इन्हें जो है पर्वतीय लोगों का मित्र भी कहा जाता है और पूर्वोत्तर जो क्षेत्र है वहाँ पे इन्हें तैनात किया जाता है। तो अगर आप सभी नॉर्थ ईस्ट के अंतर्गत जो स्टेट है वहाँ पे अगर आप चाहते हैं जॉब करने के लिए तो आप बिल्कुल असम राइफल्स को फर्स्ट चॉइस रख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों एसएसएफ की बात करें तो एसएसएफ जो है सबसे बेस्ट पोस्ट माना जाता है, क्योंकि दोस्तों एसएसएफ की बात करें तो इसकी जो वैकेंसी है 200 से 300 ही आपको देखने को मिलते हैं। ये ज़्यादा पोस्ट पर भर्ती नहीं आता है और सबसे ज़्यादा कट ऑफ जो है एसएसएफ का ही जाता है। तो दोस्तों ये सबसे बेस्ट पोस्ट में से एक है। देखिए दोस्तों एसएसएफ की जो काम है, बेसिकली एसएसएफ के जो जवान है उन्हें दिल्ली में ही तैनात किया जाता है। 95% जवान जो है दिल्ली में आपको तैनात किया जाता है। दिल्ली के अंतर्गत जितने भी सरकारी सचिवालय हैं, जो सरकारी भवन है, उसकी सुरक्षा करना जो है एसएसएफ का काम होता है। और दोस्तों इसमें काम भी अन्य जॉब की तुलना में थोड़ा सा कम होता है और थोड़ा सा आसान होता है। तो एसएसएफ जो है बेस्ट पोस्ट है। अगर आप सभी पढ़ने में तेज है, अगर आप सभी जो है 160 नंबर का आपका एग्जाम होता है, आप सभी को पता है, इसमें 140 प्लस अगर आप सभी नंबर ला सकते हैं तो आप सभी बिल्कुल एसएसएफ फर्स्ट चॉइस रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये सबसे बेस्ट पोस्ट माना जाता है और मेरे अकॉर्डिंग भी ये सबसे बेस्ट पोस्ट आपका रहने वाला है। तो अगर आप चाहें तो एसएसएफ जो है फर्स्ट चॉइस रख सकते हैं, जो कि दिल्ली में आपका जॉब होगा और सरकारी जो भवन है या सचिवालय है उसे सुरक्षा करना जो है आपका काम होगा।
इसके बाद दोस्तों एनआईए की बात करें तो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इसका जो है पूरा नाम होता है। भारत के अंतर्गत जो आतंकवाद हमले हैं, यानी कि जो आप सभी को पता है कि आंतरिक जो आतंकवाद हमले होने वाले होते हैं या हो गए रहते हैं, तो उसकी जो जांच पड़ताल करना कैसे हुआ है और इसका लिंक कहाँ से है, ये सभी जो जांच पड़ताल करना एनआईए का काम होता है, जो कि 2008 ईस्वी में ये बना था। जब आप सभी को पता होगा मुंबई में जब अटैक हुआ था तो उसके बाद जो है इसकी स्थापना किए गए थे। इसके बाद दोस्तों एनसीबी, तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो इसका पूरा नाम होता है। और दोस्तों इसकी बात किया जाए तो देखिए दोस्तों ये जो है भारत के अंतर्गत जो मादक पदार्थ है, जैसे कि ड्रग्स हो गया या जो मादक पदार्थ है, नशीले जो चीज़ें हैं, उन सभी को रोकना और दोषियों को सज़ा दिलाना जो है एनसीबी का काम होता है। तो जितने भी ड्रग्स हो गया या जो नशीले पदार्थ होते हैं, इन सभी के तस्करी का जो है रोक करना या दुरुपयोग करना जो है इन सभी जो है एनसीबी की जो जवान होते हैं उनका काम होता है। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, कोई भी सवाल हो कमेंट में बताइएगा और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।